नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जेट स्ट्रीम के बारे में। जेट स्ट्रीम के बारे में हम देखेंगे कि आखिर जेट स्ट्रीम क्या होती है, उसकी क्या विशेषताएं हैं, उनके बारे में देखेंगे। और जो मैं climatology की श्रृंखला बता रहा हूँ उसी के अंतर्गत ये वीडियो है। इससे आने वाली वीडियो के बारे में बात करेंगे एल नीनो ला नीनो के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी वीडियो रहने वाला है, इसके बाद का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आइए देखते हैं जेट स्ट्रीम क्या है, उसके बारे में हम देखते हैं। पहले डिफिनेशन देख लेते हैं, फिर आइए हम बात करेंगे जेट स्ट्रीम को। हम थोड़ा सा आपको ग्लोब पर भी समझाने की कोशिश करेंगे। तो आइए देखते हैं जेट स्ट्रीम क्या है। क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा में, क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा में सैकड़ों किलोमीटर की चौड़ी पट्टी के रूप में पूर्व से पश्चिम प्रवाहित पवन धारा को जेट स्ट्रीम कहते हैं। ये तो एक डिफिनेशन हो गई, आप चाहें तो याद कर सकते हैं, कहीं लिखने का हो तो आप लिख भी सकते हैं। क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा में सैकड़ों किलोमीटर की चौड़ी पट्टी के रूप में पूर्व पश्चिम से पूर्व की तरफ, पूर्व से पश्चिम लिख गया, सॉरी इसमें पश्चिम से पूर्व होगा, इसमें आप थोड़ा लिख लीजिएगा, पश्चिम से पूर्व है, ये क्या है, पश्चिम से पूर्व। अभी इसको मैं मिटाने की कोशिश कर रहा था लेकिन मिटला इसलिए नहीं है क्योंकि ठंडी का मौसम है और आप जान रहे हैं कि जो मार्कर होता है, मार्कर में अल्कोहल होता है और जो ठंडी के मौसम में जो अल्कोहल होता है वो बहुत जल्दी उड़ जाता है हवा में, इस वजह से ये मिट नहीं रहा है। इस पर हल्का सा पानी डालेंगे तभी हो जाएगा। हालांकि आइए देखते हैं, पूरब से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व प्रवाहित पवन धारा को जेट स्ट्रीम कहते हैं। तो ये हो गई डिफिनेशन। लेकिन अब हम बात करते हैं जेट स्ट्रीम की उत्पत्ति कैसे होती है उसके बारे में हम देखेंगे, और हम देखेंगे जेट स्ट्रीम के कौन-कौन से प्रकार होते हैं उनके बारे में हम देखेंगे। तो हमारे सामने ये आप देख रहे हैं, ये है पृथ्वी, एक तरीके से कह सकते हैं ग्लोब है। तो ग्लोब है, ग्लोब में हम देखें तो अब आपको बता दूं कि मैं, आप जान रहे हैं कि इस समय ठंडी का मौसम चल रहा है, काफ़ी ठंडी पड़ रही है। तो सीधी बात है उत्तरी गोलार्ध में पूरे क्षेत्र में ठंडी पड़ रही है। तो उत्तरी गोलार्ध में पूरे क्षेत्र में ठंडी पड़ रही है, अर्थात कि उत्तरी गोलार्ध में क्या हो रहा है, उच्च दाब का क्षेत्र बन रहा है। कैसा हो रहा है, उच्च दाब का क्षेत्र बन रहा है। और आप जान रहे हैं कि उच्च दबाव के क्षेत्र की वजह से यहाँ पर क्या होती है, काफ़ी ज़्यादा ठंडी हवा जो होती है उत्तरी गोलार्ध के क्षेत्र में, खास करके आर्कटिक के क्षेत्र में हवा जो होती है यहाँ पर उतरती है। उतरने का मतलब उच्च दाब जो ऊपर यहाँ से उठने वाली हवाएं क्या होती हैं वो आर्कटिक क्षेत्र में उतरती हैं। और आर्कटिक क्षेत्र में क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, उच्च दबाव का क्षेत्र बना है, यहाँ पर क्या होती है, हवाएं उतरती हैं। और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा क्या होती है, ठंडी हवाएँ इस आर्कटिक क्षेत्र में इकट्ठा हो जाती हैं। आर्कटिक क्षेत्र का मतलब जो साढ़े छाछठ डिग्री का आप देशा अक्षांश रेखा आप देख रहे हैं, उसके ऊपर का पोलर के आसपास का पूरा क्षेत्र आप समझ लीजिए। वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ पर जो हवाएं जो होती हैं वो नीचे उतरती हैं। खास करके नीचे उतरने के बाद में यहाँ पर जो होता है वो हाई प्रेशर होता है। सतह की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर क्या होता है, हाई प्रेशर होता है और हवा ठंडी होती है। अब हवा ठंडी होती है, क्या है कि सतह पर हाई प्रेशर है और ये हवा आ कहाँ से रही है, हवा आ रही है इस भूमध्य रेखीय क्षेत्र से, या कहें कि भूमध्य रेखीय क्षेत्र से क्या हो रही है। हालांकि इसमें सेल भी हैं, हेडली सेल, फेरल सेल, अभी हम उनकी बात नहीं कर रहे हैं। आप इतना मानिए कि इस क्षेत्र से हवा यहाँ पर उठती है, उठने के बाद में भारी हो हवा यहाँ पर क्या होती है, आर्कटिक क्षेत्र में नीचे उतरती है। नीचे उतरने के बाद में क्या होता है कि यहाँ पर पूरी क्षेत्र में क्या होती है, पूरी ठंडी हवा इकट्ठा हो जाती है। हवा एक तो ठंडी, दूसरी बात यह भी कि ठंडी भी हो रही है, सूर्यातप इस क्षेत्र में मिल नहीं पाता है, यहाँ पर ऑलरेडी ठंडी काफ़ी ज़्यादा पड़ती है। तो सतह तो ठंडी है ही, हवा ऊपर से आ गई और ठंडी। अब इस हवा जो ऊपर से नीचे उतर रही थी, सतह जो थी वो ठंडी थी, तो इस क्षेत्र में क्या होता है, इस क्षेत्र में हवा ठंडी होने की वजह से नीचे की तरफ हाई प्रेशर, लेकिन जहाँ से हवा ऊपर उतर रही थी उसकी तुलना में, मतलब सतह की तुलना में, सतह पर तो हाई प्रेशर है लेकिन इसकी तुलना में ऊपर की तरफ क्या होता है, लो प्रेशर होता है। हालांकि आपको ये भी पता होगा कि ऊपर जाने पर टेम्परेचर घटता है, लेकिन यहाँ पर कुछ उल्टा ही हो रहा है, क्योंकि हवा यहीं से नीचे उतरी, यहाँ पर क्या हो रहा है कि हवा जो है वो इस जो सतह है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो ठंडी हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर सूर्यातप इंसोलेशन नहीं मिल पा रहा है। इस वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पर सतह ठंडी है क्योंकि हवा यहाँ से नीचे उतरी है इस जगह पर। अब यहाँ से इसकी ऊपर की तरफ ट्रोपोपॉज पे 8 से 18 किलोमीटर आप जान रहे हैं, यहाँ से क्या होता है कि ऊपर की तरफ हवा क्या होती है वो इसकी तुलना में नीचे की तरफ हाई प्रेशर, ऊपर की तरफ क्या होता है, लो प्रेशर होता है। अब ऊपर की तरफ जब लो प्रेशर होता है तो ऊपर की तरफ जब लो प्रेशर होगा तो यहाँ पर एक भंवर बन जाएगा। भंवर क्या होता है आप जाने ना, पानी में भंवर बन जाता है उसी तरीके। और दूसरी बात हम जाने, पृथ्वी का घूर्णन भी साथ में चल रहा है, पृथ्वी क्या हो रही है, घूर्णन भी अपने साथ में कर रही है, तो इसके साथ में पश्चिम से पूर्व की तरफ हवा जो होती है मूव करना शुरू कर दी, घूमना शुरू कर देती है। अब इस हवा जो है पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमना शुरू कर देती है, इसके ऊपर की तरफ जो लो प्रेशर था वहाँ से क्या होती है, हवा जो होती है ऊपर की तरफ से, ये भी पृथ्वी के घूर्णन के साथ में पश्चिम से पूर्व की तरफ एक घूर्णन करने लग जाती है। पश्चिम से पूर्व की तरफ क्या होती है, हवा घूर्णन करने लग जाती है। तो ऊपर की तरफ जो ट्रोपोपॉज पे जब मैं हम बात कर रहे हैं किसकी, ऊपर की तरफ की बात करें, लो प्रेशर जहाँ ऊंचाई पर है वहाँ पर हवा घूमने लगती है और एक सेल बन जाता है। ये एक तरीके से कह सकते हैं जो भंवर बन जाता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, जेट पवन कहते हैं। अर्थात क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा अर्थात ट्रोपोपॉज पर सैकड़ों किलोमीटर चौड़ी पट्टी के रूप में, सैकड़ों किलोमीटर चौड़ी पट्टी के रूप में पश्चिम से पूर्व प्रवाहित पवन धारा को पश्चिम से पूरब, पश्चिम से पूरब की तरफ, ये देखो पश्चिम से पूरब की तरफ, पश्चिम से पूरब की तरफ प्रवाहित पवन धारा को जेट स्ट्रीम कहते हैं। तो याद रखिएगा जेट स्ट्रीम किसको कहते हैं, पश्चिम से पूर्व की तरफ प्रवाहित होती। अब आपको ये लग रहा होगा कि क्या होगा, अभी तो फिलहाल ये ध्रुवों तक ही सीमित है, अभी देखें तो आपको देखने में तो ऐसा लग रहा है, लेकिन चूंकि अब जान रहे हैं कि ठंडी पूरे क्षेत्र में हो रही है, सिर्फ यहीं की बात नहीं हो रही। आप जैसे जैसे आएंगे तो करीब 30 से 35 डिग्री अक्षांश तक आप देखेंगे कि आपको ठंडी का एहसास होगा। लेकिन क्या है कि जैसे जैसे सतह की अगर जो बात करें तो जैसे सतह की बात करें, ऊपर की बात करें, जैसे जैसे हम इस तरफ आते जाएंगे, इस तरफ आते जाएंगे तो इस तरफ क्या होगा, टेम्परेचर हल्का हल्का इंक्रीज होता चला जाएगा, टेम्परेचर इंक्रीज होता चला जाएगा और यहाँ पर क्या होगा, लो प्रेशर क्षेत्र यहाँ पर बन जाएगा। किसकी तुलना में, ध्रुवों की तुलना में। ध्रुवों पर इसमें हाई प्रेशर है और बाकी के क्षेत्र में, इस क्षेत्र में तुलना में बात कर रहा हूँ मैं, बाकी तो वैसे तो यहाँ भी हाई प्रेशर है लेकिन इसकी तुलना में यहाँ पर लो प्रेशर है। अब हम तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर क्या है, लो प्रेशर है। इस वजह से क्या होता है, शुरुआत के क्षेत्र में देखें तो जो पोलर होती है, जो, जो ये जो जेट स्ट्रीम से पोलर के क्षेत्र में जो पवन चलती है वो कुछ इस तरीके से जेट स्ट्रीम ऊपर की तरफ चलती है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, लो प्रेशर होता है और सतह से भी आप जानें यहाँ पर क्या होता है, लो प्रेशर होता है। तो हवा जो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ ये इस तरीके से क्या होती है, इसमें क्या होते हैं, ये घुमा होने लहरनुमा आ जाती है, लहरनुमा होने शुरू हो जाती है। यहाँ पर देखें तो काफ़ी ज़्यादा ये लहरनुमा आ जाती है, इस तरीके से बहना शुरू कर देती है। ये जेट ही है इस तरीके से, जिसको बोलते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रॉबसी तरंग बोलते हैं। जैसे जो तरंग जो इस तरीके से तरंग नुमा जो चलने लग जाती है इस तरीके से, तो इसको बोल दिया जाता है रॉबसी तरंग। याद रखिएगा, ये एक तरीके से कह सकते हैं मियांडर जैसे बनती है। मियांडर मैंने आपको बताया था जब मैं नदियां जब क्या होती हैं कि जब गोखुर झील का निर्माण करती हैं, सांप की तरह चलने लगती हैं, तो उनका जो कर्व होता है, जो ये एक कर्व आप देख रहे हैं, ये इस तरीके का कर्व, इसको मियांडर बोला जाता है। तो यहाँ पर भी क्या होता है कि यहाँ पर पवनें मियांडर के रूप में बनाती हैं, इस तरीके से चलने लगती हैं। और भी जब दक्षिण की तरफ आती हैं, हालांकि रहेंगी ये भी जीरो के ऊपर ही, मतलब बीस से तीस के आसपास की बात हो रही है, सर्दियों के मौसम की बात हो रही है। इसमें विचलन भी होता है ठंडी और गर्मी में, जैसे ही गर्मी आएगी पवन और ऊपर चली जाएगी, ठंडी आती है तो ये क्या होती है, यहाँ तक नीचे की तरफ चली जाती है, याद रखेगा। तो ये क्या होती है, यहीं से कभी कहीं पर आप देखेंगे ये जो पछुआ पवनें होती हैं टूटने लगती हैं, क्योंकि यहाँ से जो कर्व होता है, कर्व होने के बाद में आप देखेंगे तो ये कर्व कुछ इस तरीके से टूट भी जाते हैं और एक एक तरह यहाँ पर चक्रवात की भी स्थिति यहाँ पर बनने लग जाती है। तो इस तरीके से होता है। अब ये टूट कैसे जाती है, टूटने का मतलब मैंने बताया, जैसे हम लोग गोखुर झील में भी पढ़ते थे कि मियांडर से क्या होता है कि जैसे हम जान रहे थे ना, कुछ इस तरीके से नदियाँ बहने लगती हैं, ये क्या होता है, ये इसको बोलते हैं मियांडर। यहाँ से नदी सीधे बहने लगे या इस तरीके से कटा हुआ क्षेत्र, इसको हम लोग गोखुर झील बोलते थे। इसी में कुछ इसी तरीके से समझने की कोशिश करेंगे तो आपको थोड़ा जल्दी समझ में आ जाएगा। ये मियांडर से क्या होती है, ये यहाँ पर रॉबसी तरंग टूट जाती है और एक चक्रवात वगैरह ये सब स्थिति, चक्रवात प्रतिचक्रवात ये सब स्थितियाँ यहाँ पर बनती हैं। तो ये हो गई बातें जो मैंने आपको जेट स्ट्रीम को लेकर के बताया। जेट स्ट्रीम को लेकर के मैंने जो बताया आप लोग उसको एक बार फिर से समझ लीजिए। ये एक अवस्था है, पहली अवस्था, दूसरी अवस्था, तीसरी अवस्था, चौथी अवस्था में टूट जाती हैं। तो अब इस तरीके से आप समझ सकते हैं। कहने का मतलब यही है कि ध्रुवीय क्षेत्र में अब देखिए, जैसे मान लीजिए ये बता दें आपको किया है, ये, ये कोई सतह है, ये वैसे मान लीजिए जैसे क्या है कि ये कोई एक ये सतह की बात है, सतह पर क्या है कि ये ध्रुवीय क्षेत्र की सतह है, यहाँ पर क्या है सतह, ये यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा, हाई प्रेशर होगा, नीचे की तरफ क्या होगा, हाई प्रेशर होगा। और चूंकि यहाँ से क्या होती, पवनें नीचे उतर रही थी, नीचे उतर रही थी, इसलिए यहाँ पर हाई प्रेशर था, लेकिन इसकी तुलना में ऊपर की तरफ क्या होगा, लो प्रेशर होगा, लो प्रेशर होगा। लो प्रेशर होने की वजह से कहाँ पर ये ट्रोपोपॉज की बात हो रही, ट्रोपोपॉज की बात अर्थात क्षोभ सीमा की बात हो रही, ऊपर की तरफ क्या हो रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है, लो प्रेशर हो रहा है। अब चूंकि पृथ्वी घूर्णन कर रही है, पृथ्वी घूर्णन कर रही है, इस वजह से यहाँ पर क्या होता है, भंवर सा बनने लगता है। भंवर क्योंकि हाई प्रेशर लो प्रेशर की वजह से यहाँ पर एक भंवर सा बनने लगता है, और उस भंवर पे क्या होती है कि पवन जो होती है काफ़ी तेज़ी से चलने लग जाती है, पवन काफ़ी तेज़ी से चलने लग जाती है, और इसी को हम लोग बोलते हैं जेट पवन या जेट स्ट्रीम के नाम से हम इसको जानते हैं। अब वो सब हम आपको नहीं बताएंगे कि जेट स्ट्रीम का नाम कैसे पड़ा। आप जान रहे हैं कि जब द्वितीय विश्व युद्ध का टाइम चल रहा था, अमेरिका जो था, अमेरिका को आप जैसे देखेंगे तो अब मैं बता देता हूँ हल्का सा, आपको देख लीजिए। जैसे ये आप देख रहे हैं, ये आपको दिख रहा है यूएसए यहाँ पर दिख रहा है और यहाँ पर दिख रहा है जापान। तो यहाँ से क्या था कि यूएसए से जो थी ये आप जान रहे हैं कि हिरोशिमा नागासाकी पे परमाणु बम अटैक करने के लिए लेके जा रहे थे। तो यहाँ पर क्या हुआ कि ऊपर की तरफ जब जेट जेट इंजन वो जो सुनते हैं ना फाइटर जेट, तो वो जा रहे थे, तो उनको क्या हो रहा था, जब पूर्व से पश्चिम की ओर जा रहे थे तो उनके बीच में अवरोध उत्पन्न हो रहा था, और उस अवरोध का बाद में पता चला कि ये जेट पवनें थी, क्योंकि ये हवा की दिशा के विपरीत जा रहे थे, क्योंकि कैसे पूर्व से पश्चिम की ओर जा रहे थे, हवा इस तरफ जा रही थी। जैसे मान लीजिए आप साइकिल चलाते हुए जा रहे हैं, हवा सामने से आ रही तो आपकी साइकिल काफ़ी जल्द से जाते हैं तो आपके सामने क्या होती है, मान लीजिए सामने से हवा आ रही तो आपको साइकिल चलाने में दिक्कत होती है। ठीक उसी तरीके से जो जेट एक तरीके से कह सकते हैं जो फाइटर जेट उड़ा रहे थे उनके सामने से जेट पवन चल रही थी तो उनको भी दिक्कत हो रही थी। नामकरण उस टाइम उसका किया नहीं गया था तो उसको बोल दिया गया जेट पवने, उन्हीं के नाम पे जेट पवने बोल दिया गया, तो उनको बोला गया जेट पवने। अब इसमें क्या होता है, मान लीजिए सामने से हवा आ रही तो आपको दिक्कत होगी, अगर जो उसी हवा की दिशा में जा रहे होंगे तो आपको थोड़ा आसानी हो जाएगी। इस तरीके से इस समय जैसे मान लीजिए प्लेन वगैरह जो उड़ते हैं तो प्लेन वगैरह जो उड़ते हैं तो क्या करते हैं, इस जेट पवन क्या तो ऊपर उड़ते हैं या तो नीचे। इंटरनेशनल फ्लाइट तो ऊपर चली जाती हैं और जो डोमेस्टिक फ्लाइटें होती हैं वो इस जेट स्ट्रीम के नीचे ही उड़ती हैं। तो ये हो गई बातें। अब आइए और देखते हैं, थोड़ा सा आपको बताते हैं कि जेट पवन के प्रकार के। हालांकि जो मैंने बताया आपको, जो मैंने एग्जाम्पल वगैरह जो मैंने दिए हैं, ये ये एक तरीके से कह, कह सकते हैं ये जो पोलर जेट स्ट्रीम है उसके बारे में मैंने आपको बताया है इसमें, लेकिन और भी कह सकते हैं इसके प्रकार भी और कई सारे हैं, उनके बारे में आइए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आइए देखते हैं कौन कौन से प्रकार है। इसको हम थोड़ा सा एक तरीके से कह सकते हैं जो एयर प्रेशर बेल्ट है उनके आधार पर हम अभी हम आपको जेट स्ट्रीम के बारे में बताएंगे। आप जान रहे हैं विषुवत रेखा पर क्या होता है, निम्न वायु दाब का क्षेत्र होता है। यहाँ से पवन ऊपर की ओर उठती है, ट्रोपोपॉज पर पहुंच करके आप जान रहे हैं कि वो उपोष उत्तरी गोलार्ध में अब चली जाती है, और एक जो उसकी होती है वो क्या होती है, यहाँ से क्या होती है दक्षिणी गोलार्ध में यहाँ पर तीस से पैंतीस के आसपास से नीचे उतरती है, क्योंकि यह क्या होता है उच्च वायुदाब का क्षेत्र यहाँ पर होता है, यहाँ पर नीचे उतरती है। यहाँ पर जाने के बाद आप जाने कि ऊपर की ओर जाती है तो ठंडी हो जाती है, ठंडी होने के बाद यहाँ पर जाकर के यहाँ पर उतरती है। अब जो ऊपर की ओर जाती है, जो ऊपर के जो यहाँ पर ट्रोपोपॉज पहुँचने के बाद में जो ऊपर की ओर जा रही है इसको बोलते हैं उष्णकटिबंधीय जेट पवन। तो याद रखिए उष्णकटिबंधीय जेट पवन बोलते हैं। जो विषुवत रेखा से उठती है और यहाँ पर जाने के बाद में यहाँ पर नीचे उतरती है। हालांकि ये विषुवत रेखा पर ना होकर के पाँच से दस डिग्री के आसपास उतरती है, तो इसको बोलते हैं उष्णकटिबंधीय जेट पवनें। अब दूसरा होता है, एक तो ये हो गई ये निम्न वायुदाब की पेटी और एक हो गई उपध्रुवीय निम्न वायुदाब की पेटी। एक यहाँ से भी पवनें ऊपर की ओर उठती हैं, यहाँ से पवन जब ऊपर की ओर उठती हैं तो इसके दो भाग होते हैं, एक होती है ध्रुव की ओर चली जाती है, एक दूसरी होती है वो उपोष्ण उच्च वायुदाब की पेटी की तरफ चली जाती है। शीतोष्ण मतलब जो ऊपर की ओर उठने वाली अर्थात उपध्रुवीय निम्न वायुदाब की पेटी से ऊपर उठने वाली जो विषुवत रेखा की तरफ आने वाली जो जो पवन है इसको बोलते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय जेट, शीतोष्ण जेट भी कहते हैं इसको। तो याद रखिएगा इसको बोलते हैं शीतोष्ण जेट। और जो उष्णकटिबंधीय जेट और शीतोष्ण जेट जब आपस में मिलती हैं तो यहाँ पर क्या होता है, चक्रवात की स्थिति भी यहाँ पर बनती है। कहाँ पर? ऊपर की तरफ बनेगी, हवा में बनेगी, तो इसको क्या बोलेंगे, चक्रवात की स्थिति ऊपर की तरफ बनती है। और आप जान ही रहे हैं कि यहाँ से जो नीचे की तरफ पवन फिर जो नीचे उतरती है वो इस तरफ जो आती है इसको बोलते हैं व्यापारिक पवनें, और जो यहाँ से जो इस तरफ जाती है इसको हम लोग बोलते हैं पछुआ पवन, पछुआ होती है। और जो यहाँ से जो इस तरफ आएगी उसको बोलते हैं ध्रुवी, ध्रुवी। अब यहाँ से जो मैंने बताया था उपध्रुवीय निम्न वायुदाब से ऊपर उठने वाली हवा जो ध्रुवीय क्षेत्र में उप जाती है तो इसको बोलते हैं ध्रुवीय जेट। क्या होती है? ध्रुवीय जेट बोलते हैं। तो मुख्य रूप से ये तीन प्रकार मैंने बताया और चौथा प्रकार आइए देखते हैं। चौथा प्रकार है, आइए देखते हैं। जब हम भारत में बात करेंगे, भारतीय मानसून में जब हम बता रहा था तो उसमें मैंने इसके बारे में चर्चा की थी। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले आइए देखते हैं। सबसे पहले मान लीजिए जैसे देखिए ये हो गई विषुवत, ये हो गई कर्क रेखा, ये हो गई विषुवत, ये हो गई मकर रेखा। ऊपर की तरफ ये आप देख रहे हैं यहाँ पर भारत दिख रहा है, ये कर्क रेखा है। आप जान रहे हैं कि जब गर्मी का मौसम होता है, जून के आसपास ले लीजिए, सूरज क्या होता है कि कर्क रेखा पर लंबवत चमकता है और उस टाइम पर ऐसी स्थिति बनती है कि हमारा जो ये थार मरुस्थल के आसपास का क्षेत्र है, थार मरुस्थल के आसपास का जो क्षेत्र है वहाँ पर क्या होता है, निम्न वायुदाब का क्षेत्र बनता है और वहाँ से हवा जो होती है वो ऊपर की ओर संवहनी तरंगों के रूप में ऊपर उठती है, ट्रोपोपाज पर पहुँच करके वो दक्षिण की तरफ यहाँ पर आती है। इसको बोलते हैं पूर्वा जेट। पूर्वा जेट देखिए पूरब की तरफ से आ रहे हैं ना, इसलिए उसको बोलते हैं पूर्वा जेट। ये क्या है कि ये, ये समझ लीजिएगा यहीं भारत के ऊपर से उठ करके यहाँ से नीचे आ रही है। देखिएगा यहाँ से मैंने इस तरह बनाया ताकि आपको समझ में आ जाए। ये क्या होती है पूर्वा जेट। ये गोलार्ध को चेंज करती है, गोलार्ध को चेंज करके जैसे ही ये अपने दक्षिणी गोलार्ध में आती है अपने किस तरफ, अपने बाईं तरफ मुड़ जाती है और बाईं तरफ मुड़ करके ये हिंद महासागर के आसपास यहाँ पर ये उतरती है। उतरने के बाद में व्यापारिक पवनों के रूप में ये फिर इस तरफ आती है व्यापारिक पवनों के रूप में, और ये भारत में इसी तरीके से ये बारिश कराती है। अब इतना ये समझ लीजिए जहाँ पर ये जितना यहाँ पर लो प्रेशर बनेगा, यहाँ पर जितना लो प्रेशर बनेगा उतनी तेज़ी से व्यापारिक पवनें भारत की तरफ आएंगी। तो इस तरीके से क्या होती है, एक सेल बनता है, याद रखिएगा यहाँ पर इसको बोलते हैं पूर्वा जेट। अब जैसे ठंडी का मौसम आएगा तो इसी को उल्टा कर दीजिएगा तो ये हो जाएगा पछुआ जेट हो जाएगा। तो इसको आप समझ लीजिएगा पूर्वा जेट और पछुआ जेट दोनों को आप समझिएगा कि पूर्वा जेट क्या होता है और पछुआ जेट क्या होता है। इसमें जब, जब गर्मी की बात होगी तो पूर्वा जेट, ठंडी की बात जाएगी तो पछुआ जेट। तब क्योंकि सूरज जो होगा वो दक्षिणी गोलार्ध में जब देखेंगे तो मकर रेखा पर लंबवत चमकेगा। तो दोनों को समझिएगा, एक हो गई ये, एक हो गई वो। अब यहाँ से क्या होती है, अब सीधी सीधी बात समझ लीजिए, कि थार मरुस्थल के आसपास के क्षेत्र से ऊपर हवा जो होती है वह सामान्य तरंगों के रूप में ऊपर की ओर उठती, ऊपर की ओर उठने के बाद में वो पूर्वी जेट के रूप में दक्षिणी गोलार्ध में आती है और हिंद महासागर में उतरती है। यहाँ से यहाँ से व्यापारिक पुनः नमी धारण करके सतह की ओर, सतह से ये इस तरीके से भारत की तरफ आती है। इससे क्या होती है, बारिश होती है। अब जान रहे हैं कि भारत दक्षिण पश्चिम मानसून होता है ना, दिशा देख लीजिए दक्षिण पश्चिम ना, तो ये पूरब की तरफ से पूर्वा बोल दिया गया, तो इस तरीके से स्थिति बनती है। अब आइए थोड़ा सा देख लेते हैं जेट पवनों के आखिर विशेषताएं क्या होती हैं। शीत ऋतु में अधिक तेज चलती हैं, लहरनुमा जेट की जेट जो होती है उसको रॉप्सी तरंग बोलते हैं। अभी मैंने बताया साढ़े सात से चौदह किलोमीटर की ऊंचाई पर उड़ती हैं। अब प्रभाव की बात करेंगे तो चक्रवात एवं प्रतिचक्रवात के स्वरूपों में अगर जो यहीं पर चलती हैं तो उसमें चक्रवात हो रहा है या प्रतिचक्रवात की स्थिति बन रही है तो उनके स्वरूपों में पूरी तरीके से अंतर भी कर देती हैं। पर चक्रवात और प्रतिचक्रवात के स्वरूप में अंतर भी ये पवनें कर देती हैं, तो याद रखिए। दूसरा, दक्षिण एशिया की मानसूनी पवनों पर प्रभाव डालती है। मैंने बताया जो व्यापारिक पवनें उनकी मानसूनी पवनों पर इनका प्रभाव भी पड़ता है, तो ये भी याद रखिएगा, मानसूनी पवनों पर भी इनका प्रभाव पड़ता है। अब और भी देख ले, एक तरीके से कह सकते हैं, हम आपको कुछ एक्स्ट्रा बता देते हैं इसमें। जैसे मान लीजिए कह सकते हैं कि ग्रीन ओ ओजोन परत को भी नुकसान पहुंचाती है। तो ओजोन परत को नुकसान कैसे पहुंचाती हैं उनके बारे में जब हम देखेंगे तो जैसे मान लीजिए आप जान रहे हैं कि जो यहाँ पर जो जेट पवनें चलती हैं वो, वो इनमें क्या होती है, तरंगे वो नीचे की ओर और ऊपर की ओर भी इसमें आती रहती है। मैंने बताया यहाँ से ऊपर नीचे आती और नीचे से जब ऊपर आती तो मान लीजिए ग्रीन हाउस गैसें होती हैं, मान लीजिए ओजोन को जो क्षरण करने वाली जो भी सी एफ सी वगैरह जो भी गैसें होती हैं उनको क्या करती है, नीचे से ऊपर की ओर भी लेकर के चली आती है और आगे चल करके जब वो ऊपर जाती है एक तरीके से कह सकते हैं उनको माध्यम मिल जाता है ताकि वो चक्रवात और प्रतिचक्रवात के साथ में ये ऊपर की ओर उठ जाएँ। तो उसके साथ वो ऊपर उठती हैं तो फिर वो क्या करती हैं, क्षोभ सीमा के ऊपर जा करके फिर ये किसका आ, कह सकते हैं ओजोन परत का ये क्षरण भी करती हैं। अब चूँकि अब वैसे आप जानने को तो कह सकते हैं, आप लिखना चाहे तो लिख लीजिए। तीसरा प्रभाव हो जाता है कि उसको भी क्षरण करती हैं। तो ये आपको समझ में आ गया होगा और कुछ इसमें खास है नहीं, जो मैंने बताया आपको उतना ही याद रखें। बाकी और क्षोभ मंडल और समताप मंडल ये सब जान ही रहे हैं। बाकी यहाँ पर ये जो मैंने बताया है कि उष्ण कटिबंधीय जेट, शीतोष्ण जेट, ध्रुवीय जेट, इनके बारे में याद रखिए। और बाकी जो मैंने ये आपको बताया इसको भी डायग्राम आप चाहें तो बना लीजिएगा, बना लेंगे, थोड़ा सा समझने में आसानी हो जाएगी। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।